नमस्कार, मैं डॉक्टर अजीत भारती आज फिर आपके लिए CBSE board NCERT class 10 विषय हिंदी कोर्स ए और क्षितिज काव्यखंड के पाठ यह दन्तुरित मुस्कान, जिसके कवि हैं नागार्जुन। तो ये जो आपकी क्षितिज बुक है जिन जिन बोर्ड में चलती है, चाहे वो सीबीएसई बोर्ड है, राजस्थान हो, झारखंड हो और कहीं अन्य, तो वहाँ सभी के लिए ये पाठ और इसके MCQs बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाले हैं। तो आज हम पहले लेकर आए हैं पार्ट वन, तो चलो फिर शुरू करते हैं। प्रश्न नंबर पहला, दंतुरित मुस्कान किसे कहते हैं? विकल्प इस प्रकार दिए: दांतों का मुस्काना, दांतों से हंसना, नए नए दांत निकलने वाले शिशु की मुस्कान, दांत निकालना। तो सही उत्तर होगा इसका विकल्प नंबर तीसरा सही है, नए नए दांत निकलने वाले शिशु की मुस्कान, इसे ही हम क्या कहते हैं, दंतुरित मुस्कान कहते हैं। तो अगला प्रश्न आता है आपके स्क्रीन पर। प्रश्न नंबर दो, यह दन्तुरित मुस्कान कविता में किस भाषा का प्रयोग किया गया? यानी जो यह दन्तुरित मुस्कान कविता है इसमें किस भाषा का प्रयोग हुआ है? तो विकल्प दिए खड़ी बोली हिंदी, ब्रज भाषा, भोजपुरी, अवधी भाषा। तो इसका सही उत्तर होगा आपका विकल्प पहला, खड़ी बोली हिंदी भाषा का प्रयोग इसमें किया गया है। प्रश्न नंबर तीसरा, कवि के अनुसार शिशु के स्पर्श से क्या परिवर्तन होता है? विकल्प, पिघला हुआ पत्थर कठोर हो जाता है, व्यक्ति के अंदर क्रोध का भाव जगता है, कठोर व्यक्ति का हृदय पिघल जाता है, बबूल के पेड़ से कांटे झरने लगते हैं। तो इसका सही विकल्प है विकल्प नंबर तीसरा, कठोर व्यक्ति का हृदय पिघल जाता है। कहने का आशय ये है कि अगर शिशु, कोई छोटा सा बच्चा अगर वो मुस्करा दे तो कठोर से कठोर व्यक्ति भी क्या होता है, उसका हृदय पिघल जाता है, यानी वो भी मुस्कुराने लगता है। प्रश्न नंबर चौथा, मृतक में जान डालने की शक्ति किसमें है? तो विकल्प, जादू दिखाने वाले में, रोते हुए शिशु में, नए नए दांत निकलने वाले शिशु की मुस्कान में, खिलखिलाकर हंसने वाले लोगों में। तो इसका सही विकल्प होगा विकल्प नंबर तीसरा, नए नए दांत निकलने वाले शिशु की मुस्कान में। फिर आता आपका प्रश्न नंबर पांच, बच्चे की मुस्कान को देखकर कठोर से कठोर कौन सरस हो उठते हैं? तो विकल्प इस प्रकार हैं, पत्थर, दानव, मानव, पशु। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? विकल्प नंबर तीसरा है मानव। फिर आता है प्रश्न नंबर छह, तो छह में दिया है कि बच्चे का मिट्टी से सना मुख किसके समान बताया गया है? तो उसके विकल्प इस प्रकार है, कमल के फूल के समान, गुलाब के फूल के समान, चमेली के फूल के समान, गेंदा के फूल के समान। तो इसका सही उत्तर होगा विकल्प नंबर पहला, कमल के फूल के समान।
देखो इसमें एक आ गया जो बच्चा है छोटा, उसका पूरा मुख किससे सना हुआ है? मिट्टी से। तो कहते हैं जो मिट्टी से सना मुख है अब वो किसके समान दिखाई देता। तो देखो जैसे ही हंसता है इस तरह से तो उसके जो मसूड़े लाल हैं वो दिखने लगते हैं और ये दांत दिखने लगते हैं, तो मिट्टी ऐसा लगता है जैसे कीचड़ में कोई कमल का फूल खिला हो। अब आता है प्रश्न नंबर सात, बच्चे की मुस्कान कैसी नहीं होती है? ध्यान रखना, होती है नहीं लिखना, नहीं होती है। तो विकल्प है स्वाभाविक, सरल, निश्चल, बनावटी। तो इसका सही उत्तर होगा बनावटी, यानी बच्चे की मुस्कान कैसी नहीं होती है तो बनावटी नहीं होती है। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर आठ, आपके अनुसार बच्चे की अपेक्षा बड़ों की मुस्कान कैसी नहीं होती है? तो विकल्प इस प्रकार है, कुटिल, भोली और निष्काम, अर्थपूर्ण, स्वस्वार्थ। तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर दूसरा, भोली और निष्काम, यानी आपके अनुसार बच्चे की अपेक्षा बड़ों की मुस्कान कैसी नहीं होती है। तो देखो बड़ी की मुस्कान कैसी नहीं होती है, उनकी जो मुस्कान होती है भोली और निष्काम नहीं होती है। अब आता है प्रश्न नंबर नौ। नौ में पूछा गया शिशु कवि को क्यों नहीं पहचान पाया? विकल्प एक टक निहारने के कारण, अनजान होने के कारण, दूसरी बार सामने आने के कारण, पहली बार मिलने के कारण। तो विकल्प इसके इस प्रकार हैं, पहला विकल्प दूसरा सही है, विकल्प पहला और तीसरा सही है, विकल्प दूसरा और चौथा सही है, विकल्प चौथा सही है। तो इसका सही उत्तर होगा विकल्प नंबर तीसरा, यानी विकल्प दूसरा और चौथा सही है। तो दूसरा क्या, अनजान होने के कारण, चौथा पहली बार मिलने के कारण। तो शिशु कवि को यानी जो उसके पिता भी हैं उसको क्यों नहीं पहचान पाया था? एक तो वो अनजान थे और पहली बार मिले थे, इसलिए वो उसे नहीं पहचान पाया। प्रश्न नंबर दस, कवि किसकी माँ को धन कह रहा है? विकल्प शिशु की माँ को, भारत माँ को, अपनी माँ को, धरती माँ को। तो इसका सही उत्तर होगा शिशु की माँ को धन कह रहा। अब वो धन क्यों कहता है? क्योंकि कवि कहता है कि शिशु और मुझे, यानी शिशु में और उसके पिता में कवि को मिलाने में सबसे बड़ी भूमिका किसकी रही? माँ की। अब अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर ग्यारह, आंखें चार होने का अर्थ क्या है? तो विकल्प आंख मिलाना, प्रेम होना, आंखें चुराना, आंख फिरना। तो इसका सही उत्तर होगा प्रेम होना, यानी विकल्प नंबर दूसरा सही है। प्रश्न नंबर बारह, यह दन्तुरित मुस्कान कविता में कवि के आंखें चार किससे होती हैं? तो विकल्प इस प्रकार से दिए हैं, माँ से, पिता से, बच्चे से, शिष्य से। तो सही उत्तर इसका होगा बच्चे से, यानी जो कवि की आंखें चार किससे होती हैं? शिशु से होती हैं। प्रश्न नंबर तेरह, यह दन्तुरित मुस्कान में कौन सा बिंब है? तो विकल्प श्रव्य सुनना, विचार बिंब, भाव बिंब, चाक्षुष दृश्य। तो इसका सही विकल्प होगा चौथा, चाक्षुष दृश्य। प्रश्न नंबर चौदह, शिशु के अंग कैसे हैं, यह दन्तुरित मुस्कान कविता के आधार पर बताइए। तो इसके विकल्प इस प्रकार हैं, धूल मिट्टी से सने हुए, स्वच्छ और सुंदर, बदसूरत, साफ सुथरे। तो इसका सही उत्तर होगा विकल्प नंबर पहला सही है, धूल मिट्टी से सने हुए। आगे प्रश्न नंबर पंद्रह, शिशु कवि को एक टक क्यों देखता रहता है? एक टक मतलब लगातार वो क्यों देखता रहता है? विकल्प इस प्रकार हैं, परिचित होने के कारण, अच्छी पहचान होने के कारण, अपरिचित होने के कारण, अजीब शक्ल होने के कारण। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? अपरिचित होने के कारण। देखो, जब भी आप किसी के घर जाइए जिसके घर में लगभग नौ महीने का बच्चा हो, और आप उसके जब घर जाएंगे तो जैसे ही उसके घर में प्रवेश करेंगे तो आपको पूरे समय यानी कुछ समय के लिए आपको टकटकी लगाकर देखता रहेगा। आप जहां जहां भी घर में घूमेंगे जाएंगे उसी तरफ उसकी नजर रहेगी। अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर सोलह, शिशु ने कवि को किस प्रकार पहचाना? विकल्प, दादी के परिचय कराने पर, माँ के परिचय कराने पर, शिशु पहले से जानता था, घर में लगी तस्वीर से। तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर दूसरा, माँ के परिचय कराने पर। प्रश्न नंबर आता है सत्रह, यह दन्तुरित मुस्कान कविता के कवि कौन है? विकल्प निराला जी, सूरदास, नागार्जुन, जयशंकर प्रसाद। तो इसका सही उत्तर होगा नागार्जुन। अब आता है प्रश्न नंबर अठारह, बच्चे की किस अदा पर कवि कहता है तुम मुझे पाए नहीं पहचान? तो विकल्प इस प्रकार हैं, मुख मिट्टी से सना होने पर, एक टक देखने पर, बच्चे के मुस्काने पर, शिशु के रोने पर। तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर दूसरा सही है, एक टक देखने पर। बच्चे की किस अदा पर कवि कहता है कि तुम मुझे पाए नहीं पहचान, एक टक देखने पर, यानी बच्चा लगातार जब उनको देखता रहता तब वो ये बात कहते हैं। प्रश्न नंबर उन्नीस, यह दन्तुरित मुस्कान कविता में कठिन पाषाण से क्या आशय है? तो विकल्प मजबूत पत्थर, पुराना समय, कठोर पत्थर, कठोर हृदय वाला व्यक्ति। तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर चौथा सही, कठोर हृदय वाला व्यक्ति। ध्यान रखना है, यह दन्तुरित मुस्कान कविता में जो कठिन पाषाण, पाषाण का अर्थ होता है पत्थर, किसके लिए प्रयोग हुआ है? जो कठोर हृदय वाले व्यक्ति होते हैं उनके लिए। अगला प्रश्न नंबर आता है बीस, छोटे बच्चे किससे स्नेह करते हैं? यानी जो छोटे बच्चे होते हैं उनका लगाव किससे ज्यादा रहता है? विकल्प जो संपर्क में रहते हैं, जो दूर रहते हैं, जो कभी-कभी मिलते हैं, जो कठोर होते हैं। तो सही उत्तर इसका होगा विकल्प नंबर पहला सही है, जो संपर्क में रहते हैं, यानी जो छोटे बच्चों के पास या नजदीक साथ में रहते हैं उनसे उनका लगाव ज्यादा या रहता है। अब आता है प्रश्न नंबर इक्कीस, कनखी मारने का आशय क्या है?
विकल्प, सीधी नजरों से देखना, मुड़ मुड़ कर देखना, छिप कर देखना, तिरछी नजरों से देखना। तो इसका सही उत्तर होगा विकल्प नंबर चौथा सही है, तिरछी नजरों से देखना। अब आता है आपका प्रश्न नंबर बाईस, कवि नागार्जुन ने किसकी मुस्कान को दंतुरित मुस्कान कहा है? विकल्प, युवा व्यक्ति की, वृद्ध व्यक्ति की, शिशु की, नायिका की। तो सही उत्तर होगा विकल्प नंबर तीसरा सही है, शिशु की। तो इस प्रकार पार्ट यह दन्तुरित मुस्कान का पार्ट वन के MCQ समाप्त होते हैं। अगर किसी प्रकार का कोई डाउट हो, प्रश्न हो मन में, तो हमें कमेंट करके अवश्य बताइएगा। जो ये प्रश्न उत्तर हैं हम अपनी वेबसाइट www.hindibharti.in पर भी पोस्ट कर देते हैं, तो आप वहां जाकर जितने भी वीडियो हैं उनके प्रश्न और उत्तर आपको मिल जाएंगे, वहां से देख कर पढ़ सकते हैं और देखकर लिख सकते हैं। तो अब हम फिर मिलेंगे पार्ट टू के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।